Hi everyone, मैं हूं Ima और आज फिर से हम सुनेंगे success story from this book how the secret changed my life. ये हम इसलिए सुनते हैं ताकि आपका और मेरा, हम दोनों का विश्वास हर पल स्ट्रांग होता रहे यूनिवर्स में। और आप और मैं तो एक साथ हैं इस जर्नी में law of attraction के, तो ऐसे नहीं कि मैं आपको कुछ सिखा रही हूँ, हम एक साथ एक दूसरे को मोटिवेट करते रहेंगे एवरी डे। ओके, ये स्टोरी मुझे बहुत अच्छी लगी क्योंकि इसमें जो actions उन्होंने लिए हैं माइंड ब्लोइंग actions है। हम ना अपनी विशेष को लेकर इतना पॉजिटिव हो जाते हैं, इतना ऑब्सेस्ड हो जाते हैं कि हम सोचने लगते हैं कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा। अनजाने में ही ये कैसे वाला प्रश्न हमारे माइंड में आके बैठ जाता है। लेकिन यूनिवर्स कहता है कि कैसे होगा उसके लिए मैं बैठा हूं ना, ये मेरा काम है कैसे होगा। तुम्हारा काम ये है कि तुम्हें क्या चाहिए ना वही मुझे दिखाते रहना फीलिंग्स के थ्रू। और हम क्या सोचते हैं, ऐसा क्यों हो रहा है मुझे, इसने ऐसा क्यों बोला, मैं क्या गलत कर रही हूँ जो मेरे साथ ऐसा हो रहा है, मैं क्यों क्यों क्यों। तो ये सारी चीजें जो हमें नहीं चाहिए उन्हीं चीजों को हम सोचते जा रहे हैं, घुट्टी की तरह घोलते जा रहे हैं बार बार। और वही चीजें यूनिवर्स देख रहा है, वैसी ही चीजें देता जा रहा है, क्योंकि यूनिवर्स तो बोलता है हाउ नहीं व्हाट सोचो, what do you want, तुम चाहते क्या हो वही सोचो। इसीलिए आज की स्टोरी एक नंबर स्टोरी है क्योंकि इसमें ना इसने चूज किया कि इसको कौन सी बात पे विश्वास करना है। ये स्टोरी है मारिया के बारे में, जो एक प्रोफेसर है और उन्होंने the secret ये मूवी देखी। देखने के बाद उन्हें लगा कि अरे यार मैं भी अपने विशेष के लिए law of attraction को यूज करूंगी। उन्होंने अपने 7 बड़ी बड़ी इच्छाओं को लिखकर एक पेपर पे चिपका के ऐसी जगह लगा दिया जहां वो बार बार उसे देख सके। ठीक है, उन 7 चीजों में से एक चीज ये थी कि उनकी एक कविता संग्रह पब्लिश हो जाए, यानी उनका एक कविता की पोयम की बुक पब्लिश हो जाए किसी बड़े कंपनी से, बड़े पब्लिशिंग हाउस से। अब the secret देख के उन्होंने ये विजुअलाइज करना तो स्टार्ट कर दिया कि कैसे लगेगा ना कि जब मेरी बुक पब्लिश हो जाएगी, मतलब मैं एक राइटर, एक पोएट बनूंगी और एक पोएट की तरह बाहर निकलूंगी, इतनी बड़ी कंपनी मेरा ऑफर एक्सेप्ट करेगी, कैसा लगेगा। ये सब कुछ वो विजुअलाइज करती थी, सोचती थी मन में कि कैसा फील होगा। visualization यानी फील करो उसको। लेकिन दिक्कत ये थी कि बहुत सारे लोगों ने इनके माइंड में पब्लिशिंग को लेके अलग अलग डाउट बिठा दिए थे। ये ना हम लोगों के साथ भी होता है कि बचपन से हमारे माइंड में ये बिठाया गया है, फॉर एग्जाम्पल कि हाइट नहीं बढ़ सकती, 21 के बाद हाइट नहीं बढ़ सकती, नहीं बढ़ सकती। डॉक्टर्स भी ये बोलते हैं, बुक्स भी ये बोलती है, हर कोई यही बोलता है। तो बार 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 यही बातें हमारे माइंड में इस तरीके से बैठ गई हैं कि अब हमें बिलीव ही नहीं होता कि इसे चेंज कर सकते हैं। ये थॉट्स की पावर होती है। बार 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 जो आप पढ़ते हो, जो सुनते हो, जो बोलते हो, जो देखते हो, वही आपके मन में एक स्टैंप लग जाता है कि ये सच है।
इसका मतलब हम पॉजिटिव बातों को भी इसी तरह हमारे मन में बिठा सकते हैं। इसीलिए तो टेक्निक्स करते हैं ना कि बार बार सोचो, यानी बार बार विजुअलाइज करो, बार बार सुनो, यानी अपने affirmations बोल के बार बार सुनो, बार बार लिखो, बार बार अपने ड्रीम्स विशेस प्रेजेंट टेंस में लिखो। तो जब ये बार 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 होगा, यही बात स्टैंप बन के हमारे मन के अंदर बैठ जाएंगी और जब वो मन के अंदर बैठेंगी तब हमारी विशेष पूरा होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो ऐसे नहीं है कि आप ना बिना फील किए ऐसे ही बस लिखते जा रहे हो और वो सच हो जाएगा। जब वो लिखा हुआ आपके मन के अंदर उतर जाएगा तब वो सच होगा। अब इनके मन के अंदर क्या बैठ गया था कि अगर आप चाहते हो कि आपकी बुक एक बड़ा पब्लिशिंग हाउस पब्लिश करे तो आपको उसके लिए ना थोड़ा सा तो फेमस होना होगा भैया। आपकी जो पोयम्स हैं वो बड़े बड़े मैगजीन में छपी हुई होनी चाहिए, तब जाके एक बड़ा पब्लिशिंग हाउस आपका किताब पब्लिश करने के लिए रेडी होगा, अदरवाइज वो नहीं रेडी होगा। ये बात उन्होंने हर जगह पढ़ी थी, हर एक बड़े लेखक ने उनको यही बात बोली थी, यानी पोयम की दुनिया का ये रूल था समझो, ठीक है। लेकिन इन्होंने डिसाइड किया, चूज किया कि मैं किसके ऊपर बिलीव करूं, मैं अपनी विश के ऊपर जो मुझे चाहिए उस पर बिलीव करूं या जो लोग बोल रहे हैं उस पर बिलीव करूं। और ये पावर हम सबके पास होती है हमेशा कि कौन से थॉट पे बिलीव करना है ये आप खुद चूज कर सकते हो। तो मैंने चूज किया कि मैं अपने ड्रीम्स पे बिलीव करूंगी। एक साल के अंदर अंदर मेरी बुक पब्लिश होकर मेरे ही सामने बुक शेल्फ पे होगी और मैं उस बुक को देखूंगी, यस ये मेरी पब्लिश की हुई बुक है। 2 वीक्स तक ये सब कुछ वो करती रही। फिर उन्हें एक ईमेल आया कि बहुत बड़े पब्लिशिंग हाउस का ईमेल आया एक्चुअली, जहां पे उन्होंने ऑलरेडी the secret देखने के पहले ही अपनी जो कविताएं हैं वो भेज रखी थी सारी जगह, कुछ ना कुछ तो कोशिश चलती रहती है हमेशा। तो अब जब ये विजुअलाइज करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया, अब उनको ईमेल आया उतने पुराने इसका कि हमने आपकी जो मैन्युस्क्रिप्ट है यानी जो आपकी पोएम्स है वो पढ़ने का निर्णय ले लिया है, यानी अब हम इसे पढ़ेंगे और अगर हमें अच्छी लगेगी तो हम इसे पब्लिश कर देंगे। तो ये इतनी शॉक्ड हो गई, ये भूल भी गई थी कि मैंने ऐसे किसी कंपनी में भेज रखा था, लेकिन वो सब काम होना स्टार्ट हो गया जैसे ही इन्होंने अपने मन में पॉजिटिव सोचना स्टार्ट कर दिया। लेकिन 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 बुक अभी भी पब्लिश नहीं हुई है, वो अच्छी लगेगी तब जाके पब्लिश होगी। इतनी बड़ी कंपनी उनकी बुक पब्लिश करेगी तब जाके इनका ड्रीम कंप्लीट होगा, राइट। तो उस ड्रीम को और ज्यादा सच बनाने के लिए, और ज्यादा पावरफुल बनाने के लिए इन्होंने जो एक्शंस लिए हैं वो माइंड ब्लोइंग एक्शन।
है। तो जो ब्यूटीफुल actions इन्होंने लिए उसको पूरा करने के लिए, वो ये है कि बुक तो अभी पब्लिश नहीं हुई है, कुछ भी डिसाइडेड नहीं है, बस एक पोएम्स लिखी हुई है। उन्होंने पहले से ही अपने बुक का पृष्ठभाग यानी ये जो कवर है आगे का पीछे का, ये कैसा होगा इसको डिजाइन कर लिया कंप्यूटर पे, ठीक है, डिजाइन कर लिया। बुक का नाम क्या होगा, टाइटल क्या होगा वो उस पे लिख दिया, नीचे अपना नाम लिख दिया मारिया, और उसका प्रिंट निकाल के उन्होंने अपने सामने रखा 24 घंटे, ताकि उसे देखते देखते उनको फील हो कि यस ये मेरी बुक है, ये मेरी बुक है। इतना रियलिस्टिक लेवल का एक्शन। आपको क्या लगता है ये एक ही एक्शन लिया उन्होंने? अरे बहुत एक्शन है। मैं पढ़ते पढ़ते I was like wow, मतलब मुझे भी ये एक्शंस करने चाहिए मेरे लाइफ में। इन्होंने कवर तो डिजाइन किया ही, लेकिन साथ में इन्होंने क्या किया पता है? इसे कहते हैं एक्नॉलेजमेंट, जो बुक के ना एंड में होता है, जिसमें लिखा होता है कि किस किस ने आपको ये बुक लिखने में हेल्प की, कैसे कैसे हेल्प की, या क्या आपकी इंस्पिरेशन थी इस बुक को बनाने के पीछे, एवरीथिंग, ठीक है। तो वो एक्नॉलेजमेंट भी उन्होंने ऑलरेडी लिख के रेडी रख दी। मतलब आप तैयारियां देख रहे हो किस लेवल की तैयारी चल रही है, कि इन्होंने ये नहीं सोचा कि उनको पसंद आएगी या नहीं, पढ़ेंगे तो क्या होगा, मेरी पोएम्स तो बहुत गंदी है ना, मतलब इतने हाई लेवल की नहीं है पसंद। नो डाउट सेलिब्रेशन की तैयारी स्टार्टेड, यही हमको करना है। इसी से रिलेटेड एक छोटी सी स्टोरी एंड में बताऊंगी, ठीक है। यस, तो मैंने प्रिंट कर लिया और मैंने अपनी एक्नॉलेजमेंट भी लिख ली और मैंने एक ईमेल भी लिखा कि उस कंपनी का नाम की तरफ से कि हाय, हम ये पब्लिशिंग हाउस है मारिया, हमने आपकी बुक को पब्लिश करने का निर्णय ले लिया है, आपको ये कॉन्ट्रैक्ट दिया जा रहा है। ऐसा ईमेल उन्होंने खुद को ही लिखा, उस ईमेल का भी प्रिंट आउट लगा के अपने बेड के पास रख दिया, ताकि वो देख के उनके मन में कंटिन्यू ये आता रहे कि हाँ ये तो मेरा ईमेल है, ये तो होगा, ये तो मुझे मिल ही जाएगा किसी भी तरह। अब उन्होंने visualization कंटिन्यू रखा साथ में। अब ये visualization ना जबरदस्ती नहीं कर सकते, ऑटोमेटिकली फीलिंग आती है अंदर से, वो खुशी, वो सेलिब्रेशन ऑटोमेटिकली होता है। उन्होंने फील करना स्टार्ट कर दिया कि मैं अपने क्लास में कैसे जाऊंगी। मैंने बोला था ये प्रोफेसर है, तो मैं एक बुक पब्लिश होने के बाद क्लास जाने में कैसे कैसे फील होगा, वो उन्होंने विजुअलाइज करना स्टार्ट कर दिया। फिर अपने फ्रेंड्स को वो कॉल करके बताएंगे कि यस मेरी बुक पब्लिश हो गई है, अपने पेरेंट्स को बताएंगी और वो किस तरीके से सेलिब्रेट करेंगी, शैम्पेन की बॉटल होगी, पार्टीज होंगी, सेलिब्रेशन, हर जगह सेलिब्रेशन होगा। ये सब कुछ उन्होंने फील करना स्टार्ट कर दिया एकदम दिल से, विदाउट एनी लॉजिक यार, only magic, only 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 magic. और सबसे ब्यूटीफुल पार्ट मुझे ये लगा इस स्टोरी का, लाइट कितनी अच्छी लग रही है ना मेरे हाथ पे।
हाँ, तो सबसे ब्यूटीफुल पार्ट मुझे ये लगा इस स्टोरी का कि ये जो पार्टी इमेजिन कर रही है ना, जो सेलिब्रेशन इमेजिन कर रही है, ग्रैंड सेलिब्रेशन बुक पब्लिश होने के बाद, उसका इनविटेशन भी इन्होंने बना के रेडी रख दिया। ये जो आप व्हाट्सएप पे इनविटेशंस भेजते हो ना कभी कभी शादी वाला ऐसा, तो वैसा कुछ उन्होंने एक सुंदर सा इनविटेशन भी डिजाइन करके रख दिया। My God, ये लड़की, मुझे इतना सुंदर लगा ये आइडिया कि इस लेवल का कॉन्फिडेंस आपके अंदर होनी चाहिए, इस लेवल की तैयारी आपने करनी चाहिए। जो बोलते हैं ना act as if, act as if, ये एक्ट AS IF कर रही है, ये visualization कर रही है। सबसे बड़ी बात ये पॉजिटिव तरीके से सब कर रही है कि मेरी बुक तो होगी ही पब्लिश, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, let me prepare for the celebration, ऐसा एटीट्यूड होना चाहिए। और इन्होंने अपने कुछ स्टूडेंट्स को भी ये बोल दिया था ऑलरेडी कि मेरी बुक पब्लिश हो रही है, जल्द ही आएगी। देख रहे हो कॉन्फिडेंस कितना है, पब्लिश होने के पहले ही उन्होंने बोल दिया। अब आगे मुझे बताने की जरूरत है क्या? इतना ऑसम जब इन्होंने किया है तो ऑफ कोर्स उनको कुछ दिनों बाद ही उसी प्रेस कंपनी से कॉल आया और वो उनकी बुक, उनकी पोयम पब्लिश करने के लिए रेडी हैं और उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया है और आगे की इंफॉर्मेशन उनसे मंगवाई थी कि हाँ आपकी डिटेल्स भेजो। अब यहाँ पे स्टोरी खत्म हो जाती है और सही जगह खत्म होती है क्योंकि इसके आगे क्या हुआ होगा ये हम सब इमेजिन कर सकते हैं। जब इतनी बड़ी चीज इन्होंने इतनी सुंदर तरीके से इमेजिन की तो आगे जो फेम मिलेगा, आगे की जो बुक्स होंगी, आगे का जो काम होगा, आगे की जो लाइफ होगी, वो इन्होंने इजीली कर ली होगी, है ना। सबसे इम्पोर्टेंट चीज कि कैसे होगा नहीं सोचना, क्या चाहिए एग्जैक्टली वही सोचना। तुम चाहते क्या हो? दिन भर में हमारे माइंड में इतने थॉट्स आते हैं, अनजाने में हम लोग नेगेटिव ट्रैक में चले जाते हैं। मैं भी चली जाती हूँ, रियलाइज ही नहीं होता कि अरे जो चाहिए वो सोचना था। So at that time stop and ask yourself one simple question, तुम चाहते क्या हो? अंदर से एक आंसर आएगा, मैं ये चाहती हूँ। बस उसको पकड़ो, उसी के बारे में सोचना स्टार्ट करो। ऐसे ही हम बार बार अपने आप को प्रेजेंट में लेकर आ सकते हैं। अब ऐसी ही एक ब्यूटीफुल सा किस्सा कमेंट सेक्शन में शेयर किया था किसी ने, उनका नाम मैं ढूंढूंगी और यहाँ स्क्रीन पे लिख दूंगी अगर मुझे मिला नाम तो। है। तो ये ना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जो है ये दोनों, इनको जाना था उदयपुर। ये रहते थे जयपुर में। उदयपुर क्यों जाना था? क्योंकि उनके जो बॉयफ्रेंड है उनकी वहां पे न्यू ट्रेनिंग थी या कुछ थी, तो उनको वहां पे जाना था। लेकिन उनको 2-3 दिन थोड़ा सा जल्दी जाना था ट्रेनिंग के डेट के पहले, ताकि वो घूम फिर सके, एंजॉय कर सके। और इन दोनों को एक साथ घूमने का मौका नहीं मिला था। तो ये जो लड़की थी वो बहुत एक्साइटेड थी कि कब मैं उदयपुर जाऊंगी, सब कुछ देखूंगी, घूमूंगी, एंजॉय करूंगी, कैसे फोटोज लूंगी, ये सब कुछ बेसिक क्वेश्चन जो हम गर्ल्स के माइंड में आते हैं। लेकिन ना सियापा हो गया, यानी इन लोगों का झगड़ा हो गया जाने से पहले। तो अब झगड़ा हो गया तो मूड ही खराब हो गया घूमने फिरने का। तो लड़के ने बोला कि अब तो मैं ट्रेनिंग के एक दिन पहले ही जाऊंगा, मैं नहीं जा रहा 2-3 दिन पहले घूमने के लिए।
टिकट्स तो ऑलरेडी बुक थी, लेकिन जाने का प्लान कैंसिल हो गया। लेकिन इनको वहां पे किसी भी तरह इन लड़की को जाना ही था, क्योंकि वो एक्साइटेड थी इस ट्रिप के लिए। लेकिन अब वो सोच रही थी कि मैं कैसे बोलूं कि ट्रिप के लिए जाते हैं, मतलब लड़के को लगेगा कि हाँ मतलब झगड़े का कुछ नहीं है, प्यार का कुछ नहीं, बस घूमने फिरने की पड़ी हुई है। लेकिन इन्होंने सोच लिया अपने मन में कि मैं तो उदयपुर जाके ही रहूंगी, कैसे भी जाऊंगी, ये नहीं आएगा तो मैं अकेली जाऊंगी, लेकिन मैं जाऊंगी। और उसकी तैयारी उन्होंने करना स्टार्ट की कि उन्होंने बहुत कॉन्फिडेंटली शाम को आराम से मार्केट गई, सारा शॉपिंग कर कर लेकर आई कि जो भी शॉपिंग में उनको जो कपड़े वहां पे पहनने हैं, क्या पहनना है, कैसे क्या क्या लुक्स। मैं भी ऐसे करती हूँ, पता है कहीं जाना होगा ना, हर दिन के हिसाब से अपने लुक्स डिसाइड करती हूँ। फर्स्ट डे पे ना ये लुक, सेकंड डे पे ये लुक, मेरी बेस्ट फ्रेंड भी, हम लोग उसी तरीके से शॉपिंग करते। तो इन्होंने भी शॉपिंग करना स्टार्ट किया, शॉपिंग करके घर आई, पैकिंग लिस्ट बनाई, यानी सारा पैकिंग वगैरह एवरीथिंग वॉज रेडी। इस तरीके से सब रेडी था, जैसे जाना तो पक्का है ही किसी भी हाल में। और फिर अचानक उन्होंने जब हाँ जाने के लिए आधार कार्ड भी लगेगा, राइट, मतलब आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। उनका आईडी प्रूफ उनके पार्टनर के पास था। उन्होंने कॉल किया और बोला कि ये आईडी प्रूफ मुझे अभी चाहिए, दे सकते हो? वो आए, प्रूफ दिया, आईडी प्रूफ दिया, और पता नहीं ऑटोमेटिकली झगड़ा सॉल्व हो गया और फिर उनके बीच में सब ओके हो गया। और वो जब उन्हें जाना था ना, जिस दिन जाना था उसी दिन वो उदयपुर के लिए एक साथ निकल गए, दोनों ने साथ में शॉपिंग भी करी। मतलब कहने का मतलब ये है कि कोई चीज नहीं हो रही तो क्यों नहीं हो रही, कैसे नहीं होगी, क्यों नहीं हो रही, क्यों नहीं हो रही, उस पर मत जाओ ना। जब होगा तब क्या होगा, वह उस पल में जियो। आप डायरेक्टली एंड रिजल्ट में ही जीना स्टार्ट करो कि जब मैं जा ही रही हूँ उदयपुर तो मैं ऑफकोर्स यार कितने सारे काम हैं, मतलब जो भी पार्लर वगैरह जाके आना होगा, हेयर कट करवाना होगा जाने के पहले, या जो भी, उसी तरीके से तैयारी करना शुरू करो। इसी का मैं बात कर ही रही हूँ तो और बता देती हूँ आगे कि एक मैम ने कमेंट किया था कि उनको ना ब्राइडल फोटोशूट करवाना है उनका खुद का, ये वो मैनिफेस्ट कर रही हैं कि मेरा ब्राइडल फोटोशूट हो। तो उन्होंने पूछा कि मैं क्या करूं, तो मैंने उन्हें बोला कि अपना कॉस्ट्यूम डिसाइड करो, अपने पोज फाइनल करो कि कैसा पोज दोगे, क्या पोज दोगे, कौन मेकअप करेगा, हेयर स्टाइल क्या होगा, और मतलब कौन से कौन से कॉस्ट्यूम्स आप पहनोगे, और स्क्रीनशॉट लेके रखो, ब्राइड्स के फोटो देखो, हाँ मैं ये पोस्ट करूंगी, वो पोस्ट करूंगी। अब ब्राइडल है तो ऑफकोर्स स्किन केयर वगैरह सब कुछ, तो ये सब की तैयारी में लग जाओ आप ना। जब वो सब पूरा होगा तो उसी खुशी के अंदर सब कुछ करते चले जाओ। तो ये तीनों चिंटू स्टोरीज बहुत ब्यूटीफुल है, क्योंकि ये दिखाती है कि कॉन्फिडेंस से अपना एक्शन लेते रहो, जो आपको मिलना है वो मिलेगा ही। आपको क्या चाहिए वो आप सोचो, उसके लिए काम करते रहो, सिंपल। जब आप काम नहीं कर सकते फिजिकली कुछ, तो मेंटली काम करो, मेंटली सोचो, माइंड से, अपने माइंड से बड़ी कोई चीज है क्या? आप जब माइंड में कुछ सोचते हो वो एनर्जी बन के आपके बॉडी के बाहर एमिट होता है, यानी निकलता है यूनिवर्स में। तो उससे पावरफुल, सोचने से ज्यादा पावरफुल क्या हो सकता है? फिजिकल एक्शन तो ले लेंगे साथ में, सोच सबसे पहली। तो जो चाहिए वो सोचो, एंजॉय करो, ठीक है, सब कुछ पॉसिबल है। Yes, thank you universe, thank you to you.